देखिए English में एक शब्द है know, K N O W know. तो इस वीडियो में नो का हिंदी और English में क्या अर्थ और मतलब होता है जानेंगे। आम बोलचाल में सेंटेंसेस में किस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे उसके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए ये जो शब्द है नो, ये वर्ब है और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। मतलब होता है to be familiar with a person, place और थिंग। मतलब किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या किसी चीज़ के बारे में जानना, उसको बोलते हैं नो। तो हिंदी में अर्थ हुआ नो का जानना, जानकारी होना, परिचय परिचय होना, परिचित होना, आशना होना, शनासाई होना, पहचानना, सूचित होना, सचेत होना या समझना। English में इसके synonyms आते हैं identify, be aware, be informed, recognise, learn, understand, realise, cognise and E T C. मतलब और भी English में इसके synonyms हो सकते हैं। चलिए अब इस शब्द को सेंटेंसेस में यूज़ करके अच्छी तरह से समझते हैं। जैसे बोलेंगे to know everything is to know nothing, मतलब हर चीज़ को जानने का मतलब है कुछ नहीं जानना। दूसरा एग्जाम्पल है कि the most difficult thing in life is to know yourself, मतलब ज़िंदगी में सबसे मुश्किल या कठिन है खुद ही को पहचानना, मतलब खुद को पहचानना। जो आदमी खुद को पहचान लेगा, खुद की काबिलियत को पहचान लेगा, तो वो सब कुछ पहचान लेगा। यही सबसे मुश्किल है, लोग नहीं पहचान पाते हैं खुद को। ठीक है, तो उम्मीद आपने नो शब्द को हिंदी और English में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.